फाइनली kid का बैक स्टोरी रिवील हो गया। और हाँ यार, ये बैक स्टोरी जो है थोड़ा इंटरेस्टिंग सा लगा मुझे, पर इससे पहले कि तुम कमेंट बॉक्स में ये पूछना चालू कर दो कि भाई कहाँ पे रिवील किया ओडा ने, हमने तो पूरा मांगा रीड कर रखा है। Don't worry, बताता हूँ। इसके बारे में बहुत सारे one piece फैंस को नहीं मालूम रहता है। अब देखो, जब भी one piece का कोई वॉल्यूम रिलीज होता है, मांगा का वॉल्यूम आता है, तो उसके बाद ओडा क्या करते हैं, अपना एक क्यू एन ए करते हैं जिसे नाम दिया गया है SBS Volume Series. अब देखो, इस एसबीएस का एक फुल फॉर्म भी है जिसको लेकर के मैंने अलग से वीडियो बना रखा है, एसबीएस के बारे में बहुत अच्छे से जानकारी दे रखी है मेरे इस वाले वीडियो पे। अगर तुमको देखना है तो तुम वो वाला वीडियो जाके देख सकते हो, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन. और एक बात, अगर तुम्हें मेरे बैकग्राउंड में मुर्गा चिल्लाता हुआ नजर आए तो देखो यार, सुबह का टाइम है और सुबह को मुर्गा चिल्लाए गई तो उसको जो है इग्नोर मारना। हाँ, तो जैसा कि मैं कह रहा था, SBS volume is like Oda का क्यू एन ए, जहां पे फैंस जो है उससे सवाल पूछते हैं और ओडा उनके जवाब देते हैं। पर यहाँ पर सबसे बड़ा नुकसान क्या है पता है? ये सिर्फ जापान में रिलीज होता है, पूरे वर्ल्ड वाइड नहीं, जिस वजह से हमें ये वॉल्यूम सीरीज बड़ी मुश्किल से जापानीज में ही जानने को मिलता है, जिसको लेकर के कुछ लोग जो है ट्रांसलेट कर देते हैं और वहीं में से मुझे पूरा वॉल्यूम कभी भी किसी भी साल नहीं मिल पाता है। अब हाँ, कुछ लोग आके मुझे बोल सकते हैं कि भाई लाइब्रेरी ऑफ ओहारा में तो कुछ वॉल्यूम का ट्रांसलेशन दिए हुए हैं। देखो, वो जो है सिर्फ मेन मेन पॉइंट्स ट्रांसलेट करता है, पूरा वॉल्यूम को कभी भी नहीं किया है, और इस वजह से बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है, मुझे खोजने में बहुत ज्यादा दिक्कत होता है। पर खैर क्या कर सकते हैं, किस्मत खराब भाई, फॉरेनर्स को नसीब नहीं होता, हम तो इंडियंस हैं, इंडिया में तो one piece ऐसे भी कम फेमस है। खैर क्या कर सकते हैं, जापान में आता है। लेकिन हाँ, कुछ चीजें लीक्स जो है नजर आई हैं और उसको लेकर मैं बात करूंगा। तो जैसे कि थंबनेल और टाइटल में लिखा हुआ है, kid का बैक स्टोरी जो है ओडा ने रिवील कर दिया। अब वो बैक स्टोरी क्या है बताता हूं। इस बार ओडा से एक फैन ने सवाल पूछा ओडा सेंसे, is there a reason why Kid and Killer become pirates and what's the back story behind Heat and Wire joining them. अब देखो, बहुत सारे लोग अब बोलेंगे ये हीट एंड वायर कौन है, तो ये किड पायरेट्स के ही क्रू मेंबर्स हैं। खैर, एचिरो ओडा ने इसका जवाब दिया है बहुत अच्छे से। उन्होंने कहा है of course there's a story. ये चारों जो है पैदा हुए साउथ ब्लू के किसी आइलैंड पे। kid और किलर एक दूसरे को बचपन से जानते थे, बचपन से ये दोनों बेस्टीज हैं। जिस आइलैंड या कह लो जिस कंट्री में ये लोग पैदा हुए थे वो कंट्री जो है वर्ल्ड गवर्नमेंट के साथ अलाइड नहीं था, जिस वजह से वहां पर एक गैंग रूल करता था। वो खुद को रॉयल्टी की तरह मतलब रिप्रेजेंट करते थे। अब देखो, उस कंट्री के जो है चार डिस्ट्रिक्ट हुआ करते थे और हर डिस्ट्रिक्ट का अलग-अलग ग्रुप बना हुआ था और उस ग्रुप के चार लीडर्स थे और वो जो चार अलग-अलग ग्रुप थे, चार अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट के, वो लीडर्स थे Kid, Killer, Heat and Wire. अब एक दिन क्या होता है, एक घटना घटता है। kid का क्लोज फ्रेंड होती है जिसका नाम रहता है विक्टोरिया। वो जो गैंग जो रूल कर रही थी इस आइलैंड पे या इस कंट्री पे, वो लोग kid के उस फ्रेंड को जान से मार देते हैं। जिसके बाद किड का माथा सनक जाता है। वो क्या करता है, चारों ग्रुप को यूनाइट करता है और वो सब मिल करके उस गैंग को खत्म कर देते हैं। जिसके बाद किड ये डिसाइड करता है, I don't want to stay in a closed world like this. वो इस दुनिया में बंद रह करके नहीं जीना चाहता है। और इसके बाद वो क्या करता है, अपने दोस्तों को इकट्ठा करता है और फिर अपना जो है क्रू बना के समुद्र में सेल के लिए निकल पड़ता है। प्लस वो अपनी शिप का नाम देता है विक्टोरिया पंक। हाँ, उसी लड़की के नाम पे जो है विक्टोरिया पंक रखता है। भाई देखो, बहुत ही अच्छा बैक स्टोरी था। प्लस यहाँ पे कुछ लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि भाई क्या ये किड की क्रश तो नहीं थी। अब देखो ऐसा नहीं है, ओडा ने इस वॉल्यूम में ये चीज भी क्लियर किया है। किड और किलर दोनों की एक क्रश हुआ करती थी जो कि सेम लड़की थी, वो विक्टोरिया नहीं कोई और थी, जिसे वॉल्यूम 103 में कवर किया है ओडा ने। अब 103 में क्या हुआ था बताता हूँ। एचिरो ओडा से एक फैन जो है सवाल पूछती है जिसका नाम होता है कारिन। हाँ, वो अपना आईडी का नाम वही रखी है। वो सवाल पूछती है ओडा सेंसे से कि आपने लिखा था कि किड और किलर दोनों करी उडोन नूडल्स से जो है काफी ज्यादा हेट करते हैं, इसके पीछे का पास्ट क्या है? जिसके जवाब में ओडा ये बताते हैं, जब वो दोनों यंग थे, किड और किलर दोनों का क्रश एक ही लड़की थी। और हाँ, उस लड़की का नाम ये रहा स्क्रीन में देख लो, क्योंकि मेरा प्रोनाउंसिएशन इतना ज्यादा खराब है मैं इसका नाम सही से नहीं ले पाऊंगा और मैं अपना मजाक नहीं उड़वाऊंगा, तो हाँ तुम पढ़ लो, ये उस लड़की का नाम है। एक दिन वो जो है करी उडन सूप को जो है लंच में लेके कहीं जा रहे थे, जिसके बाद होता क्या है, वो करी उडन सूप उस लड़की के कपड़ों में गिर जाता है, जिसके बाद ये लोग जो है हंस देते हैं, मतलब मजाक उड़ा देते हैं। जिसके बाद वो लड़की इनको बहुत गंदी तरह से पीटती है और फिर हाँ वो लड़की इन्हें छोड़ के चल जाती है, कभी भी इनसे बात नहीं करती है। हाँ, तो ये बचपन के टूटे हुए आशिक है और इनके साथ यही होना था यार, मजाक उड़ाओगे तो यही सीन होगा। तो ये है इसके पीछे का बैक स्टोरी। अब देखो ओडा ने SBS Volume 104 में जो है हार्ट पायरेट का भी बैक स्टोरी रिवील किया है, जिसको लेके मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, बिकॉज यार मुझे बहुत सारे वॉल्यूम्स पढ़ने होंगे। जिस तरह से किड और किलर का बैक स्टोरी दो वॉल्यूम में डिवाइडेड था, दो हिस्सों में ओडा ने बांट के रखा था, उसी तरह से हार्ट पायरेट का बैक स्टोरी तो यार और भी लफड़ा है, बिकॉज मुझे वॉल्यूम 74, 76 और 104 ये तीनों को रीड करना पड़ेगा तब जाके मालूम पड़ेगा। तो इस वजह से हार्ट पायरेट का थोड़ा टाइम लगेगा और हाँ उसको भी मैं बना दूंगा। तो यार तुम्हें कैसा लगा ये किड पायरेट का बैक स्टोरी या कह लो किड का बैक स्टोरी, कमेंट बॉक्स में राय देना मत भूलना। प्लस हाँ, किसी ने मुझे बोला था कि इंस्टाग्राम पे मैं रिप्लाई नहीं करता हूँ। देखो यार, मैं बहुत दिन हो गया मैं इंस्टाग्राम पे जाता हूँ, लेकिन जब भी इंस्टाग्राम खोलता हूँ ना, इतने सारे मैसेजेस आए रहते हैं, मेरे को डर लग जाता है कि मैं खोलूँ या ना खोलूँ। बट डोंट वरी, मैं इस संडे जो है चेकआउट करूंगा सभी के कमेंट्स, तो उस वक्त जो है मैं तुम सबसे बात करूंगा जिन लोगों ने भी मुझे रिक्वेस्ट में भेजा है, तो इस संडे मैं पक्का रिप्लाई दूंगा। तो वहां तक ले थोड़ा झेल लो यार, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मैसेज कर रखा है और सबके रिप्लाई देंगे। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।